नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप। दोस्तों, हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, एक संखिया का बहुत ही शानदार फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ। इस तरीके से संखिया की बहुत ही शानदार भस्म बनती है, मगर जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, तरीका सेम यही है, मगर इससे थोड़ा सा अलग है। अब दोस्तों, अलग होने का कारण क्या है कि संखियाँ बहुत ज़्यादा जहरीला धातु होता है, बहुत ज़्यादा जहरीली चीज़ होती है। तो इस वजह से इसमें, इस फार्मूले में थोड़ा सा चेंज करके मैं आपको बताऊंगा जिस तरीके से हम बनाते हैं। और अभी हम ये फार्मूला दोबारा से बना भी रहे हैं। पूरा फार्मूला आपको पूरी प्रॉपर वीडियो इसकी मिलेगी किस तरीके से यह फार्मूला बनाया जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आप संखियाँ ले लें। संखियाँ आप थोड़ी ज़्यादा मात्रा में ले लें, आधा किलो तक संखियाँ ले लें और अच्छे से उसे सूखा ही रगड़ लें। अब आप दो हांडियाँ ले लें, कुजियाँ, उनमें ये एक हांडी में संखियाँ रख के दूसरी कुज्जी उसके ऊपर रख के डमरू यंत्र जिस तरीके से बनाते हैं उस तरीके से उसके ऊपर अच्छे से कपड़ मिट्टी कर लें और संखियाँ का जोहर उड़ा लें। अब दोस्तों संखियाँ का जो जोहर है वो आप 12 ग्राम लें। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जोहर पूरे प्रॉपर तरीके से भस्म ना हुआ हो, खाली उड़ा हुआ ही हो। तो वो तरीका दोस्तों अभी हम कुछ ही दिनों में फार्मूला बनाएंगे तो पूरी आपको वीडियो मिलेगी। अब आगे की आप सुने। अब इसमें से आप 10 से 15 ग्राम संखियाँ ले लें जोहर, और ये जो हमारा आक का दूध है ये इसमें थोड़ा थोड़ा डालते रहें, घुटाई करते रहें, थोड़ा थोड़ा डालते रहें, घुटाई करते रहें। 250 ग्राम दूध इसमें जज्ब कर दें और इसका संखिया का एक गोला सा बना लें। उसके बाद इसमें दोस्तों लिखा हुआ है पिचासी ग्राम सूत लपेट दें, सूती कपड़ा ले लें और उसके ऊपर लपेट दें। अब दोस्तों कहीं किसी एक ऐसे कमरे में जहाँ पे हवा ना लगती हो, ऐसे कमरे में थोड़ा सा आप खड्डा खोद लें। अब उस खड्डे में इसे रख दें और एक जलता हुआ अंगारा उस पर रख दें और ये आपकी आग जल जाएगी। तो ये आपके लगभग थोड़ा टाइम इसमें ज़्यादा लगेगा, तीन से चार घंटे लग जाएंगे ये सारा जलने में। और इसी तरीके से आप करें कि आ, शाम के टाइम जला के रख दें और सुबह उसे निकाल लें। अब दोस्तों ये आपकी सफ़ेद कलर की भस्म बनेगी। अगर थोड़ी इसमें आपको लगे कि भस्म कच्ची रह गई है तो दोबारा से फिर इसे लगभग 50 ग्राम आग के दूध में खरल करके गोला बना के दोबारा से कपड़ा लपेट दें और दोबारा आग दे दें। अब दोस्तों क्या होगा कि ये भस्म दूसरी आग में तो 100 परसेंट तैयार हो जाएगी, इसे खरल करके एक कंच की शीशी में डाल के रख दें। और मात्रा दोस्तों इसमें बताई गई है आधा चावल मक्खन या मलाई से, मगर दोस्तों आधे चावल से भी आधी खुराक देनी है, आधे से आधी। पहली खुराक जो देनी है आधे से आधे चावल के बराबर देनी है, बाकी दो चार खुराकें देने के बाद फिर पांचवी खुराक चाहे आप थोड़ी सी बढ़ा दें, मगर पहली खुराक जो आपको देनी है, तीन चार खुराकें देनी है, वो आधे से भी आधे चावल के बराबर दें। अब दोस्तों इसके साथ दूध घी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। दोस्तों कफ से उत्पन्न होने वाले जितने भी रोग हैं उन्हें ये जड़ से ख़त्म कर देगा। इसके अलावा शीघ्रपतन नामर्दी को जड़ से ख़त्म कर देगा, गंठिया को, जोड़ों के दर्द को, बढ़े हुए यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल को ये जड़ से ख़त्म करेगा। बहुत ही शानदार, बहुत ही पावरफुल नुस्खा है दोस्तों। इसे बनाएं, इसका इस्तेमाल करें, इसका फ़ायदा उठाएं। और जो अनजान है, जो भस्में बनाना नहीं जानते, तो हम ट्रेनिंग स्टार्ट करवा रहे हैं। ऑनलाइन भी ट्रेनिंग करवाएंगे और अपने पास बुला के प्रैक्टिकल भी करवाएंगे। तो जो भी भाई बंधु आयुर्वेद सीखना चाहते हैं वो हमारे पास आके भी ये चीज़ें सीख सकते हैं। बाकी दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएं। धन्यवाद।